स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की कार्यपत्रक नंबर 45 जो कि class 9 के लिए है। विषय आपका गणित है। डेट है जिसकी 29 अक्टूबर 2021। आप अपना नाम और अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। आज हम अपने चैप्टर नंबर 4 दो चर वाले रैखिक समीकरण से कुछ वर्कशीट है। आपको 1 से जो 5 तक के प्रश्न दे रखे हैं वो आपके MCQ based हैं। बाकी 5 से लेकर 10 तक के प्रश्न आपको 6 से लेकर 10 तक के प्रश्न आपको लॉन्ग आंसर करना है। तो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन रैखिक समीकरण नहीं है। आपको पता है रैखिक समीकरण में x की पावर हमेशा 1 होनी चाहिए। 1 से अगर ज़्यादा 2 हो गई या 3 हो गई तो वो हमारा रैखिक समीकरण ही नहीं होता। तो इसमें आप देखिए, इसमें b वाले में x की पावर 2 दे रखी है तो ये हमारा रैखिक समीकरण ही नहीं होगा। तो इसमें आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सेकंड है, दो चर वाले रैखिक समीकरण के अधिकतम हल। तो दो चर वाले रैखिक समीकरण के अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं, यानी इतने हल होते हैं हम निकालते रहेंगे, हम x की वैल्यू रखेंगे y की वैल्यू आती रहेगी, हम इन्फिनाइटली मैनी सोल्यूशन यानी अपरिमित रूप से अनेक हल निकाल सकते हैं। थर्ड है, y को अगर हम 0 का आलेख रेखा है, यानी अगर आपने एक आलेख खींचा, इसमें आपका x है जो वो 0 है, यानी 0 पे है तो x यहाँ पे होगा। आपको बताना है y की, तो y हमारा हमेशा इसके ऊपर यहाँ पे बनेगा। तो यहाँ पे अगर लाइन बनेगी, पैरेलल लाइन बनेगी तो ऐसे में बनेगी, जो कि x अक्ष के समांतर एक रेखा बनेगी। तो इसमें आपका सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा, x अक्ष के समांतर रेखा बनेगी, तो आप इसे सी पे टिक कर लेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 4, समीकरण 3x - y = 3 का हल है। तो आप देखिए ये तीनों ही इसके हल निकलेंगे, हम इसे सॉल्व करके देखते हैं। तो ए आपको दे रखा है 3x - y = 3, तो हमने ए में हमें 0 और -3 वैल्यू दे रखी थी, तो हमने x की 0 और y की -3, तो 3 0 ज़ा 0 और माइनस माइनस प्लस का 3, 3 = 3 हमारा आंसर हो जाएगा। ए हमारा आंसर है। बी हमें दे रखा है 3x - y = 3 में x की वैल्यू 2 और y की वैल्यू 3 दे रखी है। अब 3 2 ज़ा 6 और 6 - 3 करेंगे तो 3, 3 = 3, बी भी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आप देखिए सी, तो ये हमारा x की वैल्यू 3 दे रखी है, y की वैल्यू 6, 3 3 ज़ा 9, 9 - 6 6, 3 = 3। अब आप देखिए ए भी सही है, तो हमारा ए भी सही है, बी भी सही है, सी भी सही है, यानी उपरोक्त सभी, यानी तीनों ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएंगे। आप डी पे टिक कर लेंगे। फिफ्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस रैखिक समीकरण का हल x = 2 और y = 3 है। तो आप देखिए इसमें आपका जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा क्योंकि ए ऑप्शन गलत है। आप इसे सॉल्व करके मैं दिखा देती हूँ एक बार। अगर हम फिफ्थ के ए ऑप्शन को सॉल्व करें तो 2x + y = 8 है। x की वैल्यू 2 दे रखी है, y की वैल्यू 3 दे रखी है। 2 2 ज़ा 4, 4 + 3 हमारा 7, 7 इक्वल नहीं होता 8 के। और अगर मैंने बताया कि बी ऑप्शन करेक्ट है। बी ऑप्शन कैसे है, हमें x की वैल्यू 2 दे रखी है, y की वैल्यू 3, 2 2 का 2, 2 3 ज़ा 6, 2 + 6 8, तो 8 इक्वल होता है 8 के। अब हमारा बी ऑप्शन आ ही गया, तो आप बाकी हमें चेक करने की ज़रूरत भी नहीं है। अगर आप चेक कर सकते हैं तो आप चेक कर लीजिए, पर आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इसमें आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसे हम ऐसे भी कर सकते हैं, एक्स और वाई 2 और 3 है तो 5 = 8 भी नहीं होगा, और माइनस अगर माइनस एक्स है तो -2 और 3 करेंगे तब भी -5 आएगा, जो कि हमारे 8 के इक्वल नहीं होगा। तो आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सिक्स्थ क्वेश्चन है, समीकरण 2x + y = 5 के दो हल ज्ञात कीजिए। तो आपको सबसे पहले दो हल ज्ञात करने हैं और जांच करना है कि 3 और 2 ये एक समीकरण का हल है, यानी इसी समीकरण का ये वाला हल है भी है नहीं, और इसके दो हल आपको भी ज्ञात करने हैं। तो आप इसका आंसर करेंगे। तो ये हमारी समीकरण है, x को हमने 0 माना तो x की वैल्यू 0 रख दी, 2 × 0 तो 0 ही रहेगा, तो y = 5 आ जाएगा, यानी x को 0 माना तो y हमारा 5 आ गया। फिर हमने x को 1 माना, 1 लिख दिया, 2 × 1 2 ही आ जाएगा, प्लस में y, plus का 2 है इधर आके माइनस हो जाएगा, 5 - 2 is y = 3। तो x की वैल्यू 1 रखी तो y की वैल्यू 2 3 आ गई, तो x 0 तो y 5 और x 1 तो y 3 आ जाएगा हमारा। अब हमने चेक करना है कि 3 और 2, ये भी हमारा 3 और 2 दे रखा है, x 3 दे रखा है, y 2 दे रखा है। ये हमारी इस वाली इक्वेशन 2x + y = 5 का सॉल्यूशन है या नहीं, तो हम देखेंगे 2x + y = 5, x की वैल्यू 3 रखनी है और y की वैल्यू हमें 2 रखनी है। 2 3 ज़ा 6, 6 + 2 8, तो 8 हमारा 5 के इक्वल नहीं होता, तो 3 और 2 नहीं है सॉल्यूशन। तो आप लिख देंगे 3 और 2 सॉल्यूशन नहीं है, आप ये लिख देंगे दी गई समीकरण का। तो आप ये लिख देंगे 3 और 2 दी गई समीकरण का सॉल्यूशन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि बिंदु हमें 5 और 2 दे रखा है, रैखिक समीकरण kx और 5 5y 15 के आलेख पर स्थित है, तो k का मान ज्ञात कीजिए। यानी x की वैल्यू हमें 5 रखनी है, y की वैल्यू हमें 2 रखनी है और इसे सॉल्व करके k का मान ज्ञात करना है। तो इसका आंसर करते हैं। तो आप देखेंगे kx + 5y = 15, x को हमें 5 लेना है, y को हमें 2 लेना है। x को 5 लिया, y को 2 लिया, 5 को k से मल्टीप्लाई करेंगे 5k, 5 को 2 से 10 इक्वल में 15। अब 10 यहाँ प्लस में इधर आके माइनस में जाएगा, 15 - 10 5 आ जाएगा, 5k = 15, k = 5 upon में 5 आ जाएगा, 5 से 5 कट गया 1, तो k की वैल्यू हमारी 1 आ जाएगी। आप इसे कर लेंगे। एट्थ क्वेश्चन है हमारा, यहाँ पे आपको समीकरण का आलेख खींचना है, यानी ग्राफ बनाना है। आलेख की सहायता से आपको ये भी ज्ञात करना है कि x equal to 3 और y = 2, यानी 3 और 2 समीकरण का हल हो, इस समीकरण का हल हो सकते हैं, तो ये हम करते हैं। तो ये हमारी समीकरण है। समीकरण में सबसे पहले हमें हल ज्ञात कर लेते हैं 2, तो x को हमने 1 मान लिया, तो 2y minus यहाँ में x की वैल्यू जो है 1 आ गया इक्वल टू 7, तो यहाँ पे माइनस का 1 है प्लस का 1 प्लस हो जाएगा इधर, तो 7 + 1 8, और y यहाँ 2 के साथ मल्टीप्लाई में 2 इधर आ जाएगा, 8 अपॉन में 2 से, तो हमारा y की वैल्यू 4 आ जाएगी। x = 3 रखेंगे तो माइनस का 3 इधर आके प्लस का 3 हो जाएगा, 10 हो जाएगा।
2y, तो y equal to 5 हमारा आंसर हो जाएगा। तो 10 को 2 से डिवाइड करेंगे 5 आ जाएगा हमारा आंसर। अब देखिए अगर हमने x को 1 रखा तो y की वैल्यू 4 आई, x को हमने 3 रखा तो y की वैल्यू 5 आई। अब हम इसका ग्राफ खींचेंगे तो हमारा ग्राफ ये वाला x axis, ये वाला y axis. अब हमें सबसे पहले देखना है 1, x की वैल्यू हमें 1 रखनी है, ये 1 पे है, और y की वैल्यू हमें 4, तो ये 4 पे है, तो ये वाला पॉइंट बन जाएगा हमारा एक, तो ये 1 और 4 है। फिर हमें दूसरा वाला हमारा आता है x equal to 3 और y equal to 5, तो x हमारा 3 पे है और y 5 पे है, ये y वाला है और ये x वाला है, तो एक ये वाली इक्वेशन है, एक ये वाली इक्वेशन, ये हमारा लाइन बन गई और 2y minus x equal to 7 हमारा इक्वेशन हो गई, तो ये हमारा हो गया। अब हमें पूछा गया था कि 3 और 2 ये इस इक्वेशन के सही आंसर होंगे, तो x हमारा 3 पे होना चाहिए, ये हमारा 3 पे है, और y हमारा 2 पे होना चाहिए। तो आप देखिए ये इस लाइन से टच तो हो ही नहीं रहा, तो हम कह सकते हैं x equal to 2 3 और y equal to 2 ये है दी गई समीकरण का हल नहीं है। तो आप इसमें ले लिख देंगे यह दी गई समीकरण का हल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 9, निम्नलिखित समीकरण को हल कीजिए। तो इन दोनों समीकरण को आपको हल करना है, बहुत ईजी है, इसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले फर्स्ट 7x minus 9 equal to 16, minus का 9 इधर आके प्लस का हो जाएगा, 16 प्लस 9 25, x के साथ 7 मल्टीप्लाई में इधर आके डिवाइड में हो जाएगा, तो x equal to 25 upon में 7 फर्स्ट का क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। सेकंड में y upon में 2 प्लस में 5 अपॉन में 2 इक्वल में -3 अपॉन में 2, तो ये दोनों डिनोमिनेटर सेम है, एक ही आ जाएगा, y plus 5 upon में 2 इक्वल में -3 अपॉन में 2। यहाँ पे आप देखिए इक्वेशन बन रही है, तो हमारी ये -2 से 2 कट सकता है हमारा। अब y plus 5 equal to -3 हो गया, प्लस का 5 इधर आके माइनस का हो जाएगा, तो माइनस माइनस प्लस होता है, 5 और 3 प्लस करेंगे तो 8, साइन माइनस का लगेगा तो y equal to -8 हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 10 बहुत इंटरेस्टिंग है। 10th है, सारिका बाल दिवस के अवसर पर चॉकलेट बांटती है। जो सारिका है वो बाल दिवस आने वाला है 14 नवंबर को होता है, उसके अवसर पर चॉकलेट बांटती है। वह हर एक बच्चे को यानी एक बच्चे को 5 चॉकलेट देती है तथा वयस्कों यानी जो बड़े लोग होते हैं उन्हें कुल मिलाकर चॉकलेट देती है। यानी यहाँ पे वो बच्चों को एक बच्चे को 5 चॉकलेट दे रही है, पर जितने भी एडल्ट हैं उन सबको मिला के उसने 20 चॉकलेट दी है, यानी एक एडल्ट को नहीं दी, उसने सबको मिला के 20 चॉकलेट दी है। यदि बच्चों की संख्या हमने x मान ली और कुल बांटी गई चॉकलेट को x से दर्शाया गया है, तो आपको इसे दो चर वाले रैखिक समीकरण द्वारा दर्शाना है और उसने कुल 145 चॉकलेट बांटी तो बच्चों की संख्या ज्ञात करना है। तो आप सबसे पहले ये लिख लेंगे बच्चों की संख्या को x माना, यहाँ पे आप सबसे पहले लिखेंगे माना बच्चों की संख्या को x, ये लिख लेंगे। Then आप लिखेंगे कुल बांटी गई चॉकलेट को y, ये इतना लिख लेंगे। नेक्स्ट आगे मैं आपको करवा देती हूँ। तो हमने बच्चों की संख्या को माना x और तो पूरी बांटी गई संख्या को y, तो हमारा बच्चों एक बच्चे को 5 बांटी गई थी चॉकलेट, तो एक बच्चे को हमने x माना तो 5 चॉकलेट बांटी तो 5x plus में 20 हमने सारे वयस्कों को दी गई थी, तो ये भी, और टोटल चॉकलेट हमारी y मान ली है, तो ये हमारी ये जो लीनियर इक्वेशन मांगी गई थी हमसे वो है हमारी, तो ये हमारी आप इसमें हिंदी में लिख लेंगे। सेकंड है, अब आपको y की वैल्यू यानी टोटल चॉकलेट्स बता दी 145, तो आपको बताना है एक बच्चे को कितनी दी गई, तो 5x plus 20 equal to 125, 20 plus में इधर आके माइनस हो जाएगा, 125 में से 20 माइनस करेंगे तो 125। अब 5x equal to 125 है, x की इक्वल टू 125 अपॉन में 5, तो ये हमारा x equal to 25 आ जाएगा, यानी एक हाँ 25 टोटल 25 बच्चे थे और हर एक बच्चे को 5 चॉकलेट बांटी गई, तो ये करा गया। आप इसे कर लेंगे और आप इसे ऐसे भी देख सकते हैं, हर एक 25 बच्चे हैं टोटल और हर बच्चे को 5 चॉकलेट बांटी गई, तो 25 गुणा 5 तो 125, यानी 125 चॉकलेट बांटी गई और 20 चॉकलेट हमें वयस्कों को दी गई, तो 125 प्लस 120 करेंगे तो हमारा 145 आएगा, यानी 145 चॉकलेट टोटल थी और वो हमारा सही आ गया। आपका ये आंसर हो जाएगा। आज की जो आपकी वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching, bye bye guys.